Hello Everyone, Aaj Ke इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं थायरोक्स टैबलेट के बारे में, जो इसमें कॉम्बिनेशन है थायरोक्सिन उसके बारे में, जो कि इसका इस्तेमाल किन किन पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, क्या नुकसान हो सकता है, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए इसका इस्तेमाल करते वक्त, क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, किसे नहीं लेना चाहिए, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं थायरोक्स, जो कि आपको यह बहुत ही आसानी से आपके पास के मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल हो जाता है। यह मैक्लोइड्स कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन होती है, सौ टैबलेट की पैकिंग होती है और इसका अलग अलग प्राइस अलग अलग एमजी पे वेरी करता है। आप जिस एमजी का इस्तेमाल करते हैं उस तरीके से आपको प्राइस उस पर डिपेंड करता है कि आपको कितने में मिल जाता है और इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है। हमने ये बहुत ही बेसिक डिटेल के बारे में जाना थायरोक्स, जो कि इसमें जो कॉम्बिनेशन है थायरो थायरोक्सिन, जो कि इसका इस्तेमाल हाइपोथायरॉयडिज्म में इसे इस्तेमाल किया जाता है। और यह कौन सी क्लास से बिलोंग करता है, तो यह थायराइड और एंटी थायराइड प्रिपरेशन से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हाइपोथायरॉयडिज्म में इस्तेमाल करते हैं, गाइटर के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा क्रोनिक लिम्फोसिटिक थायरोडाइटिस में इसे इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ मिक्सडीमा कोमा, इसके अलावा स्टूपर जैसे कंडीशनों में इसे इस्तेमाल किया जाता है। बात करें क्रोनिक लिम्फोसाइटिक थायरोडाइटिस क्या होता है, जिसमें ऑटो इम्यून डिसीज़ भी कहा जाता है, जिसमें यह इम्यून सेल्स जो कि थायराइड ग्लैंड पे अटैक करने लगती हैं, जिससे थायराइड हार्मोन का जो प्रोडक्शन होता है उस पर इफेक्ट पड़ता है, जिसके कारण काफ़ी तरह की स्वेलिंग होने लगती है। इस तरह का प्रॉब्लम देखने को मिलता है। इसके अलावा जो अगला प्रॉब्लम होता है मिक्सडेमा कोमा, जो कि जिसमें बहुत ज़्यादा शरीर में वीकनेस, इसके अलावा बहुत ज़्यादा आलस, कन्फ्यूज़न जैसा महसूस होना, किसी भी बात का जवाब ना दे पाना, बहुत ज़्यादा ठंड लगना, टेम्परेचर का लो हो जाना, इसके साथ ही साथ बॉडी में स्वेलिंग आ जाना, इसके साथ ही साथ फेस, जीभ का मोटा हो जाना, सूजन आ जाना, इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिलती है मिक्सडेमा कोमा में। इसके साथ ही साथ यह स्टूपर जैसे प्रॉब्लम्स में से भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। स्टूपर स्टूपर में जिसमें आपको बहुत ज़्यादा एबनॉर्मल ब्रीथिंग होने की प्रॉब्लम होती है, बहुत ज़्यादा सांस लेने में दिक्कत होता है। इसके साथ ही साथ कभी सांस बहुत जल्दी जल्दी लेने लिया जाता है, इसके साथ ही साथ बहुत धीरे धीरे सांस लेने की भी प्रॉब्लम हो जाती है। इसके अलावा मसल्स का सिकुड़ना, इस तरह की प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। इन सभी में इसे इस्तेमाल किया जाता है। डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर की सलाह के बाद ही इसे इस्तेमाल किया जाता है। इस मेडिसिन का इस्तेमाल बिना डॉक्टर के सलाह के बिना इस्तेमाल ना करें और इस्तेमाल करते वक्त आप बिना डॉक्टर के सलाह के बिना आप इस मेडिसिन का लेना भी बंद ना करें। तो डॉक्टर की रेख देख में आप इसे इस्तेमाल भी करें और बंद भी करें। इसके साथ ही साथ थायराइड हार्मोन हमारी बॉडी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्ले रोल करती है, जो कि हमारी हेल्दी मेटाबॉलिज्म को बनाए रखने के लिए, इसके अलावा डाइजेस्टिव सिस्टम, ब्रेन का डेवलपमेंट, हार्ट मसल्स फंक्शन को अच्छे से रेगुलेट करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके एक्सेसिव प्रोडक्शन के कारण काफ़ी तरह की प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है हमारी बॉडी में, तो उन सभी को रिकवरी करने में मदद करता है। यह थे इनके फ़ायदे के बारे में, इनके यूज़ के बारे में।
बात करें क्या डोज होता है, तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी हेल्थ की कंडीशन क्या है और आप इसे किस पर्पज़ में लेना चाहते हैं। इस मेडिसिन का इस्तेमाल खाली पेट लिया जाता है। खाना खाने से आप इसे दो घंटे से एक घंटे पहले आप इसे इस्तेमाल करें, तो इसका डॉक्टर के सलाह के बाद ही आप इसे इस्तेमाल करें इस मेडिसिन का, और डॉक्टर की देख रेख में ही आप इसका डोज का कंफर्मेशन करें। इसके अलावा बात करें इस मेडिसिन को लेते वक्त किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर आप इस टैबलेट का या इस मेडिसिन का अगर ओवरडोज ले लेते हैं तो आपकी काफ़ी तरह की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अनबैलेंसिंग ऑफ हार्ट बीट, इसके अलावा एंजाइटी, बहुत ज़्यादा पसीना आना, डायरिया, बहुत ज़्यादा नींद आना, इसके अलावा सर में दर्द होना, छाती में दर्द होना, बुखार होना, इस तरीके के आपको प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है अगर आप इसे ओवरडोज ले लेते हैं तो। इसके अलावा अगर आप इस मेडिसिन के लेने के दौरान आप इस तरीके का कोई मेडिसिन लेते हैं तो अपने डॉक्टर को ज़रूर बताइए, जैसे कि एंटी साइटो साइकोटिक, इसके अलावा एंटी एपिलेप्टिक। इसके साथ ही साथ अगर आपको किसी भी तरह का डायबिटीज़ मेडिसिन चल रहा है, ब्लड थिनर मेडिसिन चल रही है, तो उन सभी कंडीशनों में डॉक्टर के को आप ज़रूर बताइए। वैसे इस मेडिसिन का इस्तेमाल डायबिटीज़ पेशेंट कर सकते हैं। तो यही था थायरॉक्स टैबलेट के बारे में, थायरोक्सिन के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको ये वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank.